Odisha के भद्रक जिले के सदर ब्लॉक की एक ग्राम पंचायत है ओलंग। समय के साथ साथ यहाँ का माहौल भी बदल गया है। विकास की बहती धारा के स्पर्श से इस पंचायत में कई बदलाव नजर आ रहे हैं। अब न यहाँ है दहेज प्रथा, न है लिंगत भेदभाव। गर्भ में पल रहे भ्रूण की जांच के मामले में भी पंचायत ने कठोर रुख अपनाया है। शत प्रतिशत लड़कियां अब स्कूल जा रही हैं। गैर सरकारी स्कूलों के मुकाबले सरकारी स्कूलों में शिक्षा का स्तर काफी ऊंचा है और सबसे बड़ी बात यह है कि बच्चे अब स्वेच्छा से खुश होकर स्कूल आते हैं, जहां उन्हें शिक्षा के साथ साथ अच्छे संस्कार भी मिल रहे हैं।
ଆମ ପଞ୍ଚାୟତରେ ସବୁ ପିଲାମାନେ ସବୁ ସମୟରେ ସ୍କୁଲରେ ପାଠ ପଢ଼ିଥାନ୍ତି ଏବଂ ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି ଯାଇଥାନ୍ତି। ସେମାନେ ସବୁ ସମୟରେ ଆମ ପଞ୍ଚାୟତ ପ୍ରତି ଫ୍ରେଣ୍ଡଲି, ଆମେ ମଧ୍ୟ ଶିଶୁଙ୍କ ପ୍ରତି ସବୁ ସମୟରେ ଫ୍ରେଣ୍ଡଲି ଅଟୁ।
भद्रक जिला मुख्यालय से लगभग नौ किलोमीटर की दूरी पर स्थित ओलंग ग्राम पंचायत में अब यह संभव हो पाया है। एक बाल हितैषी ग्राम पंचायत के गठन के लिए विभिन्न समितियों को सक्रिय किया गया है। ग्राम बाल सुरक्षा समिति, मातृ समिति, विद्यालय प्रबंधन समिति, जांच समिति, ग्राम कल्याण समिति, अभिभावक शिक्षक संघ, ग्राम आपदा प्रबंधन समिति के साथ साथ ग्राम पंचायत में सात स्थायी समितियां बनाकर नियमित तरीके से समितियों की बैठकों का आयोजन किया जा रहा है।
ପିଲାମାନଙ୍କ ଖେଳିବା ପାଇଁ ସବୁ ପ୍ରକାର ସୁଯୋଗ ଏହି ପଞ୍ଚାୟତରେ ଉପଲବ୍ଧ ଏବଂ ଆମ ପଞ୍ଚାୟତରେ କୌଣସି ଶିଶୁ ଶ୍ରମିକ ନାହାନ୍ତି, କୌଣସି ମହିଳା ନିର୍ଯାତିତ ନୁହନ୍ତି।
चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर एक शून्य नौ आठ को पंचायत के कई भीड़भाड़ वाले इलाकों में लिखकर प्रदर्शित किया गया है। कई जगहों पर बच्चों के लिए सुविधाजनक हैंड वॉश स्टेशन स्थापित किए गए हैं। इस ग्राम पंचायत के सभी ग्यारह आंगनवाड़ी केंद्रों का सौंदर्यकरण किया गया है। पंचायत में बच्चों के लिए एक पार्क बनाया गया है।
ଆମେ ସକାଳୁ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ୱାକ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆସୁ ଏବଂ ଚାରିଟା ବେଳେ ସ୍କୁଲ ଛୁଟି ପରେ ଆମେ ଏଠି ଖେଳିବା ପାଇଁ ବି ଆସୁ ଏବଂ ଗୋଟେ ମିନି ଷ୍ଟାଡ଼ିୟମ୍ ହେଇଛି, ଯେଉଁଠାରେ ଆମେ ପ୍ରତିଦିନ ଖେଳୁ ଏବଂ ଆମ ନିଜ ଦେହକୁ ଆମେ ଫିଟ୍ ରଖୁ।
यहाँ के लोग और विशेषकर बच्चे अब अपने अधिकारों से अवगत हैं।
अब बच्चे भी अपनी जिंदगी में आ रही छोटी मोटी समस्याओं के हल के बारे में खुद फैसला ले पा रहे हैं।
ପାଠପଢ଼ା, ଖେଳକୁଦ ଓ ନାଚ ଗୀତର ମଧ୍ୟ ସବୁ ସୁବିଧା ରହିଛି। ଆମେ ସମସ୍ତେ child helpline one zero nine eight ସୁବିଧା ବିଷୟରେ ଜାଣିଛୁ।
बच्चों के स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा, सुरक्षा और स्वच्छता आदि को महत्व देकर एक्शन प्लान बनाकर उन पर अमल किया जा रहा है। बाल श्रमिक प्रथा, बाल विवाह, आधे में पढ़ाई छोड़ना और कुपोषण की रोकथाम जैसे खर्च रहित विकास कार्यों पर जोर दिया जा रहा है। इन सब के लिए रुपयों की जरूरत नहीं है, बल्कि लोगों की सोच में आए बदलाव और सामूहिक प्रयत्नों से ये संभव हो पाया है।
ସବୁ ପ୍ରକାର ପିଢ଼ିର ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ସୁବ୍ୟବସ୍ଥା ଥିବାରୁ ଆମର ଶିଶୁମାନେ ଏବଂ ମହିଳାମାନେ ଏଠି ସୁରକ୍ଷିତ ଏବଂ ଆମ ପଞ୍ଚାୟତଟି ଶିଶୁ ଏବଂ ମହିଳା ପ୍ରିୟ ହୋଇପାରିଛି।
बच्चों को सभी तरह की सुविधाएं और अधिकार उपलब्ध कराते हुए एक बाल हितैषी पंचायत का गठन कर ओलंग ग्राम पंचायत अब दूसरों के लिए एक मिसाल बन गई है।